कि मोबाइल नमर कैसे चिंज करना है या आईडी को रिष्टेड करते समय कोई भी मिस्टेक हो गया है तो उस मिस्टेक को कैसे सुधारना है इसके अलवा यदि आपका क्या अपरूड नहीं दिखला रहा है और रॉंग बतला रहा है कि आपका क्या मिस्टेक है वो सारा भी क्या है क्योंकि कल मैंने जो वीडियो बनाया था बैंक एकाउंट हम कैसे चिंज करें एडेवलूपील कंपनी में तो उस वीडियो पे बहुत सारे कॉमेंट्स ऐसे भी आया थे जैसे कि यदि डेट ऑफ वर्थ मिस्मैच हो गया है तो उसको हम कैसे करें इसके अलाव मोबा बताऊंगा कि आईडी में आप कुछ मिस्टेक कर दिये हैं जैसे माल जी कि अप रिश्टेशन कर रहा है रिश्टेशन करते से हमें डेट ऑफ बर्थ मिस्टेक कर दिये हैं या नेम मिस्टेक कर दिये हैं जो अधार नंबर पे नाम दिया हुए आप नाम सही नहीं डाले है और आईडी जो है रेइस्टर्ड हो गई है यूजर आईडी और पासवर्ड आपको कमपणी के दुवारा मिल गया है बट ऑनलाइन जो किवाइस ही उसका वह एप्रूब्ड नहीं दिख्रा रहा है विकॉज वहां कुछ रॉंग है मिसमैच है इन सब चीजों को हम कैसे आज के वीडियो में दी जाएगी तो आई दोस्तों वीडियो को में स्टार्ट करते हैं और स्टार्ट करने से पहले दोस्तों यदि चैनल में नए है आप तो प्लिस चैनल को सब्सक्राइब किजेगा ताकि इसी तरह के वीडियो समय समय पर आपको मिलत रहें तो आई दोस सबसे पहले तो date of birth जो पूफ है वम जानते हैं कि करते स्मय कि अधार को काट पूफ दिया है तो अधार में जो data of birth है और जो हमनेpell ब्हरा है उसको मिला लेना है मिम्समैश है इस का मतलभ कि उसमें थोड़ा अमने गल्ति किया है, तो अधार को आपको रखना है signature करके, photocopy कराके, signature करके, self-attester करके, रख लिना है, scan करके, अब करना क्या है, company की mail ID, ID correction की mail ID, आपको use करनी है company की, id correction at the rate asclepiuswellness.com, इस mail address पर जाकर आपको mail करना है, और mail में क्या करना है, आपको अपना नाम बताना है, जो user ID है, आपका user ID डालना है, इसके अलावा आप से क्या गलती हुए है, वो बताना है, और उसको बताने के बाद सही, जो date of birth है, उसको भी लिख देना है, और उसके बाद supporting attachment में क्या करना है, अपना अधार का जो attachment है, जो आपने self-attested करके scan करके रखा है, उसको attach कर देना है, attach होने के बाद क्या होगा, कि जो भी आपने ID में गलती किया था, जो date of birth, आपका mismatch था, within 24 hours, वो जो wrong था, उसको correction कर दिया जाया, company की तरब से, इसके अलावा mobile number भी है, तो mobile number भी change करा सकते हैं, और नहीं से, और नहीं तो दूसरा जो email ID है, वो है, kyc.asklepius.com, इस mail address पर भी जा कि अपना mobile number चेंज करा सकते हैं, जिस पर bank खाता भी हम लोग change करा सकते हैं, second thing है, कि बहुत सारे viewers बोलता है, कि हम जब registration कर रहे थे, तो अधार में जो नाम है, और registration करते समय है, उसके form फिल अप करते समय है, उसके name में हमने mismatch कर दिया, उसको हम कैसे correct करेंगे, तो उसके correction के लिए भी आपको ID correction mail address पे, company के जो mail address है, id correction.asklepius.com, इस mail address के द्वारा आपको mail करना होगा, और जो name का proof है, जो की अधार का first copy है, और उसको हमको company को attach करके, जो self-attested आपने करके रखा है, उसको attach करके भेजना होगा, तो यह सारी जनकारी थी, technical, बहुत सारे भीवर जो हैं, उनको नहीं मालूम है यह जनकारी, और I hope आप सभी जानगे होंगे, कि mobile number कैसे change करना है, या ID को registered करते समय कोई भी mistake हो गया है, तो उस mistake को कैसे सुधारना है, इसके अलावा यदि online आपका KYC approval नहीं दिख ला रहा है, और wrong बत ला रहा है कि आपका क्या mistake है, वो सारा भी आपने आज सीख लिया कि कैसे हम उसको online approval के लिए उसको भेज सकते हैं company के द्वारा, तो I hope दोस्तों आपको यह जनकारी अच्छी लगे होगी, वीडियो यह इच्छा लगा हो तो वीडियो को like किजेगा, और वीडियो अन्फर्मा टीप लगे तो इसको share किजेगा, जो दोस्त ना है अपनी चनल को subscribe किजेगा, मिलता है इसी तरह के नए अपडेट नए वीड प्योँ से घेनोद अगूहis को अन्फर्मा लगाओेड़ मिलता है, नए वीडियो वीडियो के के वीडियो को आप Le mac Le